रिहाई के बाद पहली बार दर्भंगा पहुचे आनन्द मोहन बीजेपी पर जम कर साधा निशाना कहा देश को पाकिस्तान बंगला देश नहीं बनने देना है जीहां जेल से रिहाई के बाद पहली बार दर्वंगा पहुचे बहुबली संसद अनन्द मोहन ने भारतिय जंता पार्टी पर जम कर निशाना साधा उन्होंने मनिपूर में हो रही हिंसा के साथ साथ विपक्षी एकता कोई बैठक और भारतिय जंता पार्टी के ओपर आंधभक्ती जैसे सवाल और हिंदू मुसलमान को बरगलाने की कोशिश को लेकर शायराना अंदाज में भी उन्होंने जवाब दिया आंध मुहन ने मनिपूर के सवालों पर जवाब देते हुए कहा कि इस से हमें सबक लेना चाहिए अपने देश को पाकिस्तान बंगला देश नहीं बनने देना है मनिपूर की घटना बहुत ही दुखद है आप देख सकते हैं कि वह किस तरीके से राजपाल जैसे पदों पर बैठे लोगों के बंगले जलाई जा रहे हैं श्री लंका में जिस तरह लोगों को आग के हवाले किया जा रहा था उसी तरह आज मनिपूर में रूलिंग पार्टी के लोगों को आग के हवाले किया जा रहा है जो लोग कहते हैं कि हमारे एक टेलिफून पर यूकरेन का यहां जो धर्म के नाम पर आंधभक्ती फैलाई जा रही है वह बहुत ही दुख दिस्तिती है पहले कितना अच्छा था कि जिन लोगों के बीच जो भी वैचारिक संघर्ष था वह गांधिवादी और समाजवादी के बीच था अब ऐसे दिन आ गए हैं कि लोग हिंदू वर्सिज मुसल्मान लगाई करा रहे हैं उन्होंने एक शायरी का हवाला देते हुए कहा कि शक्ती थोड़ी वाजिब है पर पत्थर होना ठीक नहीं हिंदू मुसलिम वाजिब है पर कटर होना ठीक नहीं लगा ताएक इतियास साक्षी है परिस्थितिया नेचा पर आप की हिंवत नहीं होती है मनिपूर तरफ जैने के आप पाकिस्तान पर तग्वा पर सितुआ चो प्सक्राइब है यह तो होता है तेकिन एक बार भी डोकलाम के तरफ जहनतने की आपकी हिंवत नहीं आपको अर्णाल चल जाने की हिमत में होती है जो आप उसको छुपा लेते हैं जब आपको एयर क्यास जिसको मार के हमारे क्या कदर पाहिला का और भोज को सिपाई मार के धसिट के चीन लेगा जाए पाहले जो घटना घटी थी उसको सीधे ठंडे बसके नगा देगा कि एक बार त्वाल लोग ज्हाखाने उसनर चर्चा करें परिणाम हुआ को में डूनिया जानती है क्लोनिवस ही कि आप उदर जखते न ही आप पाकिस्तान दिखाते हैं आउ मुसल्माद ग्ष़ाते हैं हमका थे भागते हैं चार Amazon रण के रहा दिखा दोग मने दूर के लिए लोग मारा मारी कर रहा पकिस्तान बा colonial जाए नफरत के लोग ने हमिने हैं बंचा कि, सुनेह की, प्यार की, यही बुड्ध आंप सिखाया, यही माविर आँप सिखाया, यही माविर आपत शिखाया सरे संक महारसी लोग हमको को यही चिर। तो जो नफरत पर आया उनाफरत पर जाएगा, हम यह खनफरत की छेती मुख्बत की तुकान फुल लें हैं कि हम राहुन जी से कहेंगे सलाकार अच्छा रहा है। हम मुख्बत की दुकान फुलने हैं तो कान नहीं है कि दुकान में क्या होता है सोदवाज हो emergen तो दुकान ठोल करके आप आप कीजिए का प्यार है वह है वह वगद का प्रक्राइस इसलिए उनके सलापारों को बताने आप उनको सुधार करना चाहा है मुहबद नफरत का बाजार हो सकता है नफरत की खिटिवारी हो सकती है जोड़ी इस देश में चल रहा है, लेकिन हम मुहबबत की दुकान में एक हुआ है, मुहबबत के लिए हम वालिदान थे। मुहबबत के खातिर जैसे घ्रांधी, जैसे आपके विरादरी के वो घनेश संकरविद्यार्थी, कलकत्ता की गलियों में भारे गए, वो निकले थे मुहबबत के लिए बलिदान थे। तो राहूल गांधी जो कर रहे हैं, वो बलिदान थे। मुल रहा है ये शन, धर्म क्या धार्पर या जाति क्या धार्पर गुल बंदी देश के लिए खतरगा है। मैं इसा मानता हूँ कि जहां जहां ऐसा हुआ, ऐसी कोशी से हुई, ऐसी साजी से हुई, उस देश और उस समाज को भुगतना पड़ा है। चाहे जर्वनी का बड़वारा हूँ, भारत भाकिस्तान का बड़वारा हूँ, चाहे भारत भाकिस्तान और बंगला देश का बड़वारा हूँ, चाहे वो अफगानिस्तान और तालिवान का काट मारा हूँ, तो सी आर सुनी के नाम पर इरान और इराग के मामले होगा, कि बगर के पर उसी देश श्रिलंका में जहां तमिलर सिंग अलिगा जातिया इंडुपा और आज अपने देश में विगत 45 दिनों से मनिपूर में जो गुरा जिसमें दो दर्जन से जादे लोगों की जाने चलिए पचहतर हजार से जादे लोग मिस्तापित हो गया और बच्च से लापता है माएं दिल्ली में जंतर मंतर पर घड़ना दे रही है कि हमारे बच्चे कहां गए यह बहुत ही दुरभागी पूर्ट और सर्वनाग घटना है और यह सब जातिये विद्वेश के खाल में इससे सबक लेना चाहिए हमको अपने देश को पाकिस्तान, बांगला देश, अफगानिस्तान नहीं बनने देना है, मनिपूर की घटना बहुत ही उखर घटना है, अब अब तुस्त, राजपार्ट सर्कारी लोगों के बंगले जलाए जाड़े, सिरलंका के तरह जैसे राजपती को वहां से भागना पड़ा, आग के हवाले लोगों ने कर दिय बिलिडिंगे, उसी तरह आज रूलिंग पार्टी की लोगों को आग के हवाले घर किये जाड़े, ये बहुत ही दुखत, आठ पईतालिस दिन में जो लोग कहते हैं कि हमारे एक टेली फॉन पर, खास करके अंद वक्त लोग तो बढ़ी प्रिचारित किया, हम लोग तो जे वो उनका टेलीफॉन मनिपूर में कहां आठ गया है, कितना कम फासला में देश करें, तो नहीं एक बड़ जाकने के लिए जा रहे हैं, लोग पुरूश, क्योंने जा रहे हैं, गृधेश सिद्रा पर जाते हैं, देश में घटना घट रहे हैं, वहां क्योंने जाते हैं, त तो यह सब बहुत उखद इस्तिती है, करासद इस्तिती है, हाँ मैं मानता हूँ कि जो ट्रेनिंग हम लोग की है, वो सबाइदबादी बैक्डरॉंट से हम लोग हैं, और हमारे हाँ जो ये भर्ण क्या रहार पर गुर्बंदी हो रही है, तो मैं नेशन के लिए, रास के लिए बहुत असुर लक्षन मानता हूँ, और हम जो बचा कुछा समय, हमने पहले निकलते ही का, कि हमारी आखरी सांस समाजबादी अस्थापना समाजबादी मजूद करने हैं, अर यह है, समाजबाद आखरी सांस समाजबादीं की धर्ति रही सबहें सांस समाजबादीन की इहां वह जिए रहा है, इक से एक सोशलिस्लोग नेया हुए, राम नंदर मेश्रण यहांसे थे जीपी का भक्रभद यह, ड.्रॉहिया का कर्म अस्थ्थली नहारी है, उन नहीं जानता, तो यह समाजबादियों की धर्ती है, और समाजबाद का कमजूर होना इस देश के लिए बहुती दुर्भात पूर्न है, उसका मुझकरा होना या कमजूर होना, पहले जो संघर्स होते थे बैचारिक, उसमें गांधी बाद वर्सिस समाजबाद होता है, कि नहीं, हिंदू मुस्लिम वाजीब है पर कटर रहते हैं।